Student, U G C NET का एग्ज़ाम बहुत जल्दी कंडक्ट होने वाला है। नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुका है। इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड वीडियोस भी हम लोगों ने अपलोड की हैं। बट अब क्योंकि एग्ज़ाम होने वाला है तो ज़रूरी है कि आप अपने एग्ज़ाम को लेकर थोड़ा सा सीरियस हो जाइए और उन एरियाज़ पे फोकस कीजिए जो एग्ज़ाम के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ऐसे में आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया को जो है इंटरनेशनल रिलेशंस। हम जब भी इंटरनेशनल रिलेशन, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के बारे में पढ़ते हैं या सुनते हैं तो बहुत सारे अजम्पशन एंड परसेप्शन हमारे माइंड में रहते हैं। हमें लगता है कि लेटेस्ट सिनेरियोज में जो कुछ हो रहा है सिर्फ वही इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जांपल, कई बच्चे कहते हैं सर हम रशिया यूक्रेन वॉर के बारे में पढ़ लें क्या, रशिया की हिस्ट्री हम लोग समझ लें क्या, क्या उससे इंपॉर्टेंट कुछ हो सकता है, इस तरह के पॉइंट। बट आपको समझना पड़ेगा कि अगर आप यूजीसी नेट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, सी you set के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या डी ट्रिपल एस बी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो इन एग्जाम के सिलेबस अकेडमिक फाउंडेशन पे ज़्यादा बेस्ड होते हैं, ना कि करंट अफेयर्स को लेकर ज़्यादा कंसर्न। वहीं अगर आप सिविल सर्विस के एस्पिरेंट्स हैं तो current affairs important role play करेगा। तो ऐसे में इंटरनेशनल रिलेशंस में किन एरियाज़ को आपको फोकस करना है हम उन सबको डिटेल में पढ़ेंगे। ऑल्दो यूजीसी नेट के सिलेबस को जब हम देखते हैं तो हमारी यूनिट नंबर फाइव जो है बहुत कम एरियाज़ को कवर अप करती है, बट जो क्वेश्चंस हमसे पूछे जाते हैं कई बार वो बहुत डेप्थ में होते हैं। इसीलिए हमने net क्रैकर्स के अंदर एक सिलेबस प्रिपेयर किया है जिसके अंदर हम हर उस एरिया को कवर अप करते हैं। अपने सिलेबस में सिस्टमेटिक पॉइंट टू पॉइंट हम लोगों ने हर चीज़ को यहाँ पर नोट डाउन किया है कि क्या क्या चीज़ें आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट रहती हैं लाइन टू लाइन, ताकि एग्जाम में पूछा गया हर एक एरिया यहाँ पे कवर अप हो। Student, welcome to Net Crackers. मैं Anurag Sharma इस चैनल पे आपका स्वागत करता हूँ और आज बात करेंगे हम यूनिट इंट्रोडक्शन इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर। तो स्टूडेंट, इंटरनेशनल रिलेशंस की अगर एज अ सब्जेक्ट हम लोग इंपॉर्टेंस समझें तो आपके एग्जाम में हर बार लगभग आठ से लेके ग्यारह बारह तक क्वेश्चन यहाँ से पूछे जा सकते हैं। तो ऐसे में बहुत ज़रूरत है कि हम इस एरिया के ऊपर बहुत अच्छे से फोकस करें। ऑल्दो पिछले कुछ सालों से इंटरनेशनल रिलेशंस में आने वाले क्वेश्चन काफ़ी हद तक इस चीज़ पर डिपेंड करते हैं या बेस्ड होते हैं कि जो कि कंटेम्प्रेरी इश्यूज़ को कनेक्ट करते हैं आपके बेसिक इश्यूज़ के साथ। तो ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि आप जब स्टडीज़ करें, किसी भी सोर्स को कंसीडर करें तो बहुत ध्यान से कंसीडर करें। ऑल्दो हमें बहुत डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है किसी भी चीज़ की, बट आपको बेस नॉलेज होनी ही चाहिए। और अगर मैं बात करूँ इंटरनेशनल रिलेशंस की एज अ सब्जेक्ट, तो इंटरनेशनल रिलेशंस बेसिकली कवर करता है तीन चीज़ों को। सबसे पहले हिस्ट्री हमारे लिए ज़रूरी है समझनी। हिस्ट्री से एग्जाम्पल हम लोग क्या समझेंगे, हम हिस्ट्री से समझेंगे उन थ्योरीज को जो कि जुड़ी हुई हैं इंटरनेशनल रिलेशन के साथ, या हम कॉन्सेप्ट्स की बात करेंगे। कॉन्सेप्ट्स और थ्योरी में क्या आएगा, फॉर एग्जांपल हम पावर की बात करें कि पावर का सिद्धांत क्या है, पावर की फिलॉसफी क्या है, बट स्टेट को समझना भी यहाँ पर ज़रूरी हो जाएगा। ठीक है, concept of power, concept of state, concept of sovereignty, संप्रभुता क्या है, शक्ति क्या है, राज्य का सिद्धांत क्या है, और इसी के साथ वो थ्योरी जो इंटरनेशनल रिलेशंस में सबसे इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आप बात करेंगे आइडियलिज्म की, लिबरलिज्म की, या रियलिज्म की अगर मैं बात करूं, या मैं बात करूं पोस्ट मॉडर्निज्म की, तो ये थ्योरीज आपसे पूछी जाती हैं। तो ये हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है। बट इसी के साथ हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में एक और चीज़ हमें पढ़नी बहुत ज़रूरी है, और वो ये है कि हमें उन्नीस सौ चौदह से लेकर दो हज़ार बीस के बीच में क्या हुआ, इन सब चीज़ों को भी समझना पड़ेगा। इसमें हमें डिटेल में कुछ नहीं पढ़ना है। For example world war one जब आप पढ़ते हैं तो वर्ल्ड वॉर वन के समय ट्रीटीज़, ट्रीटी ऑफ वर्सालिस जैसे हुई, लीग ऑफ नेशन का उसके बाद बनना, इन सब पॉइंट्स पे आप फोकस करेंगे। वर्ल्ड वॉर टू को जब आप पढ़ेंगे तो वर्ल्ड वॉर टू में आपसे पूछा जाता है बेसिकली यूनाइटेड नेशंस के बनने के ऊपर काफ़ी सारी कॉन्फ्रेंसेस हुई। नाइनटीन फोर्टी फोर के अंदर हम देखते हैं कि किस तरीके से ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस हुई जिसके रिजल्ट के तौर पर I am F हमारे सामने आया। इसके बाद हम लोग कोल्ड वॉर को पढ़ते हैं। कोल्ड वॉर के अंदर बेसिकली इस समय जो ट्रिटीज़ हुई, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट कब आना, ये सब चीज़ें हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। और यहाँ जब मैं इंटरनेशनल रिलेशन वर्ड का इस्तेमाल करता हूँ बार बार और ये कह रहा हूँ कि इंटरनेशनल रिलेशन, तो मैं इसमें इंडियन फॉरेन पॉलिसी को ऐड करके चीज़ें समझाने की कोशिश आपके साथ करूँगा ताकि ये चीज़ें ज़्यादा क्लियर हों। तो सबसे पहला हिस्सा हमारा होता है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को अच्छे से समझना। यहाँ डेट्स और जो अलग अलग टाइम पर इंसिडेंट हुए वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सिस्टमेटिकली हम इसको कवर अप करेंगे। कई बार आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल वेस्टफेलियन ट्रिटी कब हुई, इस तरह के क्वेश्चन भी आते हैं। फ्रेंच रेवोल्यूशन क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पूछ लिया जाता है, अमेरिकन रेवोल्यूशन, ग्लोरियस रेवोल्यूशन, तो एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर भी आपको पता होना चाहिए। इसके बाद सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है इंटरनेशनल रिलेशन में, उसके ऊपर हम थोड़ा सा फोकस कर लेते हैं। तो ऐसे फोकस के लिए हमें ज़रूरी है कि हम सेकंड पार्ट जो है हमारा इंटरनेशनल रिलेशन का, ये जुड़ता है बेसिकली हमारा किसके साथ, हमें यहाँ पर समझना है कि क्या है रोल, रोल किस तरह से अगर हम समझेंगे डिफरेंट, उसका एक्टर्स क्या है, यहाँ पर नॉन स्टेट एक्टर क्या है, हम इनको समझते हैं। तो ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं उनका रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है। फॉर एग्जांपल यूनाइटेड नेशन क्या है, ओपेक क्या है, ई यू क्या है, किस तरीके से वर्ल्ड पॉलिटिक्स के ऊपर इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में ये ऑर्गेनाइजेशन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, हम उनको समझते हैं। और तीसरा पार्ट जो आता है हमारा, ये आता है कंटेम्प्रेरी इश्यूज को लेकर। अब कंटेम्प्रेरी इश्यूज से आप लोग क्या समझते हैं? For example Russia Ukraine war एक कंटेम्प्रेरी इशू है। तो बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि ऐसे इश्यूज जो पिछले दस पंद्रह सालों से या मॉडर्न टाइम में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहे हैं दो हज़ार के बाद से लेकर अब तक, उनको हम लोग कवर अप करेंगे। जैसे कि सीरियन वॉर, ये सब, या इस समय कोई ट्रिटी हुई, यहाँ तक कि एनवायरनमेंट भी अब कंटेम्प्रेरी इश्यूज में आता है। पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट से आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है, उससे रिलेटेड किसी डिटेल पे क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है। तो इस तरह की चीज़ें हम कवर अप करते हैं।
तो क्वेश्चन दूसरा यहाँ पर यह आएगा कि सर सोर्सेस का इस्तेमाल कैसे किया जाए, किन किन चीज़ों को यहाँ पर पढ़ना चाहिए। देखिए प्रैक्टिकली अगर हम समझें तो इंटरनेशनल रिलेशन का सिलेबस कवर करने के लिए आपको बहुत सारी किताबों की ज़रूरत पड़ेगी, because ये सिलेबस कंप्राइज करता है बहुत डाइवर्सिफिकेशन को, तो ऐसे में एक या दो किताबें आपके लिए काफ़ी नहीं होंगी। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के लिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आप अपनी ग्रेजुएशन के नोट्स को फोकस कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपने ग्रेजुएशन किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी से की है तो उन नोट्स के अंदर आपको ईजिली मिल जाएगा वॉर हिस्ट्री जो है। आप world war one, world war two पढ़ सकते हैं, कोल्ड वॉर के टाइम पे क्या इंसिडेंट हुए, for example Cuban missile crisis कब हुआ, ये आपसे पूछा जा सकता है। ये सब चीज़ें आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। उसके बाद इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत सारी राइटिंग्स अवेलेबल हैं ऑलरेडी, और इंटरनेट का भी सहारा ले सकते हैं आप इनको कवर अप करने के लिए, इंटरनेशनल रिलेशंस में इस पर्टिकुलर एरिया ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह को कवर करने के लिए। कंटेम्प्रेरी इश्यूज़ के लिए भी I can suggest कि आप इंटरनेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, बट आप किसी भी कंटेम्प्रेरी इशू को पढ़ें तो बहुत डेप्थ में उसके जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप ये समझिए कि आपका एग्ज़ाम ज़्यादातर बेसिक चीज़ों के ऊपर, that means जो अकेडमिक का पार्ट है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहा है। करंट अफेयर्स में बहुत ज़्यादा आपको डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बच्चों को कई बार लगता है कि कंटेम्प्रेरी इशू में उनको एक साल या you know उससे ज़्यादा के समय में क्या क्या हुआ वो सब पढ़ना है, बट ऐसा कुछ नहीं है। आप सिर्फ एक बार इशूज़ की थोड़ी सी नॉलेज अगर रखते हैं, फॉर एग्जांपल दो हज़ार एक से लेके आप अभी तक मान लीजिए मेन क्या क्या बड़ी घटनाएं घटी उनको आप लोग कवर अप कर सकते हैं, उनकी थोड़ी सी नॉलेज इकट्ठी कर सकते हैं। हाँ, इंग्लिश वाले बच्चों के लिए शायद उतनी प्रॉब्लम नहीं होती, स्पेशली अगर आप दिल्ली या किसी मेट्रो सिटीज़ से आते हैं, क्योंकि बहुत सारी राइटिंग ईजिली अवेलेबल है। बट सबसे ज़्यादा इशू होता है हिंदी वाले स्टूडेंट्स के साथ, because Hindi medium में ज़्यादातर राइटिंग्स अवेलेबल नहीं है, and mostly writing I R की जो हैं they are like they are written by the you know foreign authors. तो ऐसे में बहुत प्रॉब्लम्स होती है, और आपकी इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए net क्रैकर्स का पोस्टल मटेरियल हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में अवेलेबल है, जिसको आप अपने घर बैठे बैठे थ्रू आउट कहीं से भी इंडिया में ऑर्डर कर सकते हैं। विद इन वन वीक ये आपके घर पर डिलीवर हो जाएगा, जिसमें हमने डिटेल्ड हर चीज़ को कवर अप किया है। आप इसको पढ़ सकते हैं और इससे आप चीज़ें कवर अप कर सकते हैं। तो अब स्टूडेंट बात करते हैं सिलेबस के कोर एरियाज़ के ऊपर। सो स्टूडेंट, इस सिलेबस को हम लोग सेवन डिफरेंट एरियाज़ में बांट सकते हैं। सेवन पार्ट्स के अंदर हम लोग अपने I R के सिलेबस को कवर अप कर सकते हैं। तो फर्स्ट पार्ट जो है हमारा ये है अप्रोचेज एंड कॉन्सेप्ट से रिलेटेड। इसमें क्या क्या हम लोग पढ़ते हैं, इसमें हम लोग थ्योरीज को पढ़ते हैं। फॉर एग्जांपल आइडियलिज्म क्या है, आइडियलिज्म का बेस क्या है। तो ऐसे में अगर आप वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट पढ़ के आए हैं यूनिट नंबर टू और यूनिट नंबर वन, आपने थ्योरीज एंड कॉन्सेप्ट्स को पढ़ा है जिसको आप ट्रेडिशंस भी वहाँ पे लिखा होता है, तो ये कवर अप आपका हो जाएगा। इसी तरह से हमने रियलिज्म भी यूनिट नंबर वन के अंदर पढ़ा था। जब हम I R में इसको पढ़ते हैं तो ये न्यू हो जाता है। कई जगह आप पढ़ेंगे न्यू रियलिज्म, कई जगह लिखा होता है स्ट्रक्चर रियलिज्म, कई जगह लिखा होता है कंटेम्प्रेरी रियलिज्म, पर यथार्थवाद का यही मतलब हम लोग यहाँ पर पढ़ते हैं। तो आप चाहें तो यूनिट नंबर वन के अंदर भी इसको एड ऑन करके कवर अप कर सकते हैं। जब हम ऑनलाइन क्लासेस में इन टॉपिक्स को डिस्कस करते हैं और मैं यूनिट नंबर वन में रियलिज्म को पढ़ाता हूं तो उसी के साथ में न्यू रियलिज्म क्या है उसको डिस्कस कर लेता हूं। तो जब बच्चे इस यूनिट पे आते हैं तो ऑलरेडी इस बात से अवेयर होते हैं कि क्या है ये स्ट्रक्चर। इसी के साथ हम लिबरलिज्म को भी नियो लिबरलिज्म के तौर पर यहाँ पर पढ़ते हैं। हम यहाँ पर फेमिनिज्म को पढ़ते हैं, फेमिनिज्म क्या है, इसके क्या मॉडर्न एस्पेक्ट्स हैं, डिफरेंट वेव्स ऑफ फेमिनिज्म। इसी तरह आप यहाँ पढ़ेंगे पोस्ट मॉडर्निज्म को। इसके अलावा कंस्ट्रक्टिविज्म जैसी थ्योरीज भी इसी का हिस्सा है। वहीं कॉन्सेप्ट्स की अगर मैं बात करूं, जो बेस कॉन्सेप्ट्स होते हैं, तो हम पढ़ते हैं पावर क्या है, पावर की डेफिनेशंस क्या है, साथ ही क्या रोल है पावर का आज के समय में, सॉवरेनिटी के आइडियाज़ क्या हैं, सॉवरेनिटी से जुड़े क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे जो पहले सालों में पूछे गए हैं, उनसे एरिया कवर होता है। Non state actor basically organisation जो होती हैं, पावर ग्रुप जो होते हैं, प्रेशर ग्रुप जो होते हैं, इनको हम लोग पढ़ते हैं। बट कुछ और कॉन्सेप्ट्स को अगर आप यहाँ पर ऐड करें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा, जैसे कि स्टेट का कॉन्सेप्ट। सबसे पहले आप समझिए कि स्टेट क्या है। स्टेट को समझने के बाद ही आप पावर के कॉन्सेप्ट को पढ़िए, ताकि आपके लिए ये समझना आसान हो जाए कि इंटरनेशनल रिलेशन में ये कॉन्सेप्ट किस तरीके से वर्क करता है। अब जब आप एक बार इन बेस एरियाज को कवर अप कर लेंगे तो इसके बाद हम अपने पार्ट टू की तरफ चलते हैं। स्टूडेंट, अगर I R के सिलेबस में हम सेकंड पार्ट की तरफ बढ़ें तो ऐसे में हमारा सेकंड पार्ट बेसिकली बात करता है कॉन्फ्लिक्ट एंड पीस की। तो यहाँ पर जो चेंजिंग नेचर ऑफ वॉरफेयर है वो हमारा पहला पॉइंट बन जाता है। फॉर एग्जांपल इसमें हमें क्या पढ़ना होगा, हमें कोल्ड वॉर के क्या सिनेरियोज थे, मॉडर्न टाइम में किस तरह का वॉरफेयर है, उसको थोड़ा सा पढ़ना और समझना ज़रूरी है। कई बार आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल सेट एग्जाम में पूछा गया था कि ब्लिट्ज़क्रीग क्या है या ये वॉर टेक्निक सबसे पहले किसने इस्तेमाल करी। तो जब जर्मनी ने पोलैंड पे अटैक किया था नाइनटीन थर्टी नाइन के अंदर, तो ये अटैक बहुत फास्ट अटैक था और एक ही साथ जर्मनी की आर्मी और एयरफोर्स ने पोलैंड पे बहुत सडन अटैक किया, जिसका रिप्लाई पोलैंड की फोर्स नहीं दे पाई और इस टेक्निक को कहा गया ब्लिट्ज़क्रीग। तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन क्या है, फॉर एग्जाम्पल कई बार हम कहते हैं कि जापान पे न्यूक्लियर अटैक हुआ, न्यूक्लियर बॉम्ब गिराया गया, बट जापान पे जो बॉम्ब गिराया गया था वो न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं, एटॉम बॉम्ब था। तो किस तरह की डेवलपमेंट हो रही है, हाइड्रोजन बॉम्ब क्या है, इस तरह के पॉइंट्स आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए, इनका आइडिया होना चाहिए। डिटरेंस में बेसिकली आता है, हम बात करते हैं निरस्तता की, तो ऐसे में अलग अलग ट्रीटीज़ जो आई कोल्ड वॉर के टाइम पर, For example N T B T, C T B T जैसी ट्रीटीज़ जो आई, इन सब के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कोल्ड वॉर में जितनी भी ट्रीटीज साइन हुई, कन्वेंशन आए टू प्रिवेंट the war और to prevent the weapons of mass destruction, उसको हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशंस में ट्रीटीज़ आती हैं, साथ ही कॉन्फ्लिक्ट ट्रांसफॉर्मेशन के एक जगह से हट के किसी और चीज़ के ऊपर ट्रांसफॉर्मेट हो गया है कोई इशू, तो उसको लेकर डिस्कशन होता है यहाँ पर। फिर नेक्स्ट पॉइंट हमारा आएगा United Nation, which is a very important part in our syllabus. यहाँ पर एम और ऑब्जेक्टिव क्या है हम वो पढ़ेंगे। हमने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में ये चीज़ समझी है कि यूनाइटेड नेशन के लिए कौन कौन सी ट्रीटी आई, अटलांटिक चार्टर क्या था, सैन फ्रांसिस्को कॉन्फ्रेंस में क्या हुआ, याल्टा कॉन्फ्रेंस का क्या रोल था, उन सबको हम पढ़ेंगे तो बेस हमारे को वहाँ से मिल जाएगा। फिर यूनाइटेड नेशन के एम क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, स्ट्रक्चर क्या है यूनाइटेड नेशन का, मॉडर्न डेवलपमेंट क्या है यूनाइटेड नेशन की। अब यहीं पर एक क्वेश्चन आपके लिए है, वो क्वेश्चन ये है कि इंडिया यूनाइटेड नेशन का पार्ट किस डेट को बना। ये क्वेश्चन net में भी पूछा गया और ये क्वेश्चन का रिप्लाई आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर से लिखिएगा। इसके बाद इसी में आई सी जे आएगा और इंटरनेशनल लॉज जो हैं डिफरेंट हम उसको पढ़ते हैं। तो ये सिलेबस के दो इंपॉर्टेंट एरिया हमारे और कवर होते हैं। चलिए अब आगे के एरियाज की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं स्टूडेंट। हम बात करेंगे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन इकोनॉमी की बेसिकली क्या है, इसमें क्या क्या सिस्टम आप पढ़ते हैं, ग्लोबलाइजेशन क्या है, ग्लोबल गवर्नेंस क्या है, इस तरह के टॉपिक हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे। ब्रेटन वुड सिस्टम जिसकी बात मैंने पहले की थी, नाइनटीन फोर्टी फोर में हमारे सामने आया, W T O, world bank और इसी के साथ साथ I am F, ये तीन थ्री सिस्टर्स ऑर्गेनाइजेशन इनको बोला जाता है। इकोनॉमी ट्रेड के मामलों में इंटरफेयर करती हैं ये, सॉरी I am interfere की जगह मैं कहूँगा कि इनको ऑपरेट करती हैं या रेगुलेट करती हैं। इसके अलावा नॉर्थ साउथ डायलॉग, इसको हम लोग पढ़ेंगे। साथ ही नॉर्थ साउथ डायलॉग पे मेरी एक वीडियो भी ऑलरेडी अपलोडेड है, लिंक में आप नीचे उस वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही डब्ल्यू टी ओ क्या है, जी ट्वेंटी, ब्रिक्स, इनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। इंडिया का रोल क्या है इन ऑर्गेनाइजेशंस में, वो हम यहीं पर साथ में ऐड करते हुए जाएंगे। फिर आता है रीजनल ऑर्गेनाइजेशन क्या है, European Union, African Union, Shanghai Cooperation Organisation and ASEAN, इनको हम लोग यहाँ पर कवर अप करते हैं। तीनों ही ऑर्गेनाइजेशन में आपको, चारों ही ऑर्गेनाइजेशन में आपको कुछ चीज़ें ध्यान रखनी है। सबसे पहली बार हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, कब ये आई और उसके बाद मॉडर्न डेवलपमेंट क्या है उसको समझना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल डब्ल्यू टी ओ जब आप पढ़ेंगे तो General Agreement on Tariff and Trade ये क्या है ये आपको पता होना चाहिए। नाइनटीन नाइंटी फोर में डब्ल्यू टी ओ हमारे सामने आया, बट उससे पहले General Agreement of Tariff and Trade इन सारे कामों को संभालता था। तो इस तरह से हिस्टोरिकल बैकग्राउंड समझना बहुत ज़रूरी होता है। अब इसके बाद आते हैं नेक्स्ट एरिया की तरफ। स्टूडेंट हमारा सबसे आखिरी पॉइंट जो है यहाँ पर बेसिकली कंटेम्प्रेरी चैलेंजेस को समझना है। तो इंटरनेशनल टेररिज्म जो है ये एक इंपॉर्टेंट एरिया है आपके पढ़ने के लिए। फॉर एग्जाम्पल आपसे पूछ लिया जाए कि ब्लैक विडो कॉन्सेप्ट किस चीज़ से जुड़ा है, तो चेचनिया के अंदर जो चेचन टेररिस्ट है वो लोग ब्लैक विडो कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करते हैं, जहाँ पर कुछ लेडीज़ you know बुरखा पहन के और टाइम बॉम्ब्स लगा के जाती हैं एंड they blast. तो ऐसे जो कॉन्सेप्ट्स थे उसको चेचन ने स्टार्ट किया था, ब्लैक विडो कॉन्सेप्ट उसको कहा जाता है। साथ ही जो वर्ड है इंटरनेशनल, ये टेररिज्म के साथ जुड़ा दो हज़ार एक के बाद, क्योंकि उससे पहले अमेरिका कहता था कि terrorism is all about Asia, India and Pakistan, but दो हज़ार एक ने बताया कि टेररिज्म अब ग्लोबल हो चुका है, इंटरनेशनल हो चुका है। तो जो डिफरेंट ग्रुप्स हैं थ्रू आउट the world, जैसे I S I S की अगर हम बात करें तो ये ग्रुप्स क्या हैं, कहाँ ऑपरेट करते हैं, ये सारी बेसिक इंफॉर्मेशन हमें चाहिए होगी। क्लाइमेट चेंज में हम पढ़ेंगे इंटरनेशनल कंसर्न क्या है, for example climate Paris climate agreement क्या है, क्योटो प्रोटोकॉल के बारे में आप पढ़ेंगे, U N F C C C क्या है, कब आया, कॉप की लेटेस्ट मीटिंग कहाँ पर हुई, ये सारे पॉइंट हम लोग पढ़ेंगे। ह्यूमन राइट में आप बेसिकली पढ़ेंगे कि क्या इश्यूज आ रहे हैं। अभी आपको पता है कि दो हज़ार एक के बाद अमेरिका ने जब दुनिया भर में स्पेशली मिडल ईस्ट की कंट्रीज़ के अंदर इन्वेंशन किया, जगह जगह अटैक हुए, तो ऐसे में एक बहुत बड़ा क्राइसिस क्रिएट हो गया जो कि you know human rights को चैलेंज कर रहा था। उसी के साथ दुनिया भर में अभी भी ह्यूमन राइट्स की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है। यहाँ पे हम रेफ्यूजी क्राइसिस जो सीरिया का हम लोगों ने देखा और अभी रिसेंटली चल रहा है यूरोप के अंदर, जहाँ पर यूक्रेन से लोग माइग्रेट हो रहे हैं बड़े तौर पर। उसके बाद पॉवर्टी एंड डेवलपमेंट क्या है, millennium development goal, sustainable development goal जो आप यूनिट नंबर वन में भी पढ़ेंगे वो आपको यहाँ पर हेल्प करने वाले हैं। साथ ही रिलीजन और कल्चर, आइडेंटिटी पॉलिटिक्स क्या होती है, इंटरनेशनल रिलेशन में इसका क्या रोल है, आप उसको पढ़ेंगे। अफगानिस्तान में सत्ता चेंज हुई और अब जो गवर्नमेंट अफगानिस्तान में बनी है टेरानिकल गवर्नमेंट है और रिलीजियस लॉज को अपनाई कर अप्लाई अप्लाई कर रहे हैं। That means जो रिलीजन है उसके बेसिस पे कानूनों को बनाया जा रहा है। तो ये सब पॉइंट्स आप यहाँ पर पढ़ेंगे। तो इसी के साथ स्टूडेंट आपका I R का सिलेबस यहाँ पर खत्म होता है। अब अगेन हमने ये तो समझ लिया कि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड हम लोग पढ़ सकते हैं उन किताबों से जो आपने ग्रेजुएशन में पढ़ी। आपकी मास्टर्स की जो किताबें हैं आपको बाकी की सारी यूनिट्स में काफ़ी हेल्प करेंगी। इसके अलावा इंटरनेट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। हिंदी मीडियम के आप बच्चे हैं तो कुछ राइटिंग्स आपको ईजिली अवेलेबल हो जाएंगी, बट I suggest मैं कोई स्पेसिफिक राइटिंग को मेंशन नहीं करूंगा क्योंकि हिंदी में कोई स्पेसिफिक राइटिंग सारे सिलेबस को कवर करे ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो बेटर है कि अगर आप कोई भी किताब खरीद रहे हैं तो अपना सिलेबस साथ लेके जाइए, टॉपिक्स को कवर अप कीजिए कि चेक सारे टॉपिक्स हैं या नहीं है, तभी आप किताब खरीदिए। बाकी आप चैनल के साथ जुड़े रहिए ताकि इसी तरह से इंपॉर्टेंट वीडियोस हम आपको देते रहें। साथ ही जिन टॉपिक्स में, जिन एरियाज़ में आपको डाउट हो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। धन्यवाद दोस्तों।